तो दोस्तों, आज मैं एक्सप्लेन करने वाला हूं 2005 में आई मूवी बीइंग साइरस को। इस फिल्म की कहानी बहुत ही पेचीदा है और क्लाइमैक्स इसका ऐसा है कि आपको लगेगा कि इसकी कहानी सुनना बेकार नहीं गया। अगर कुछ भी समझ ना आए तो एक्सप्लेनेशन के बाद आप मेरा रिव्यू सुन सकते हैं, तब आपको सब समझ आ जाएगा। और अब चलिए मैं आपको सुनाता हूँ इस फिल्म की कहानी। तो मूवी की शुरुआत में हम साइरस नाम के एक लड़के को देखते हैं जो कि हम सभी को वो अपनी कहानी सुना रहा होता है। वो बताता है कि उसके माता-पिता नहीं थे तो उसका जीवन अनाथालय में गुजरा। वो और उसकी बड़ी बहन वहीं साथ रहते थे, पर वहां साइरस की जिंदगी कुछ ज्यादा अच्छी नहीं थी। अनाथालय का करता धरता साइरस को बहुत मारता पीटता था और उसका जीवन ऐसे ही बीता सब सहते हुए। साइरस अब बड़ा हो चुका था, पर उसे नहीं पता था कि उसकी मंजिल कहाँ है। तो उसी की तलाश करते हुए वो दिनशा सेठना नाम के एक आदमी के घर पहुंच जाता है जो कि रिटायर्ड स्कल्पचर थे, यानी कि मूर्तिकार या फिर आप कुम्हार भी कह सकते हैं जो मिट्टी के बर्तन बनाता है। दिनशा को अपने काम में एक सहायक की जरूरत थी, तो उसी के लिए साइरस आया था जो कि उनके काम का बहुत बड़ा फैन था। तो उसकी भी इच्छा थी कि वो उनके साथ काम करे। दिनशा अपनी पत्नी कैटी के साथ रहता था। कैटी साइरस के आने पर काफी खुश होती है, जैसे उसके मुरझाए बगीचे में कोई माली आ गया हो पानी डालने। दिनशा अपने ही ख्यालों में खोया रहता था। वो कैटी को उतना समय नहीं देता था जितना एक पत्नी को देना चाहिए। इतनी उम्र हो गई थी लेकिन एक भी बच्चा नहीं था, तो समझिए कि कैटी की जिंदगी किस तरह से गुजर रही थी। साइरस उनका मेहमान नहीं बल्कि फैमिली मेंबर बन गया और कैटी का एक अच्छा मित्र जिससे वो बातें कर सके, साथ में हंस खेल सके। कैटी दोस्ती तक सीमित न रहकर अपना सुडौल शरीर दिखाते हुए साइरस को अपनी ओर आकर्षित करना शुरू कर देती है, जैसे कि उसे किसी चीज की चाहत हो। साइरस भी समझ गया था कि कैटी उस पर लट्टू हो चुकी है, तो अगर वो चाहे तो वो उसे किसी वायलिन की तरह बजा सकता है। दिनशा का एक छोटा भाई भी था फारूक, जिससे उसकी बिल्कुल नहीं बनती थी। दरअसल इन दोनों के पिताजी की मुंबई में एक पूरी बिल्डिंग थी जिस पर फारूक ने कब्जा कर लिया। पिताजी मजबूरन फारूक के साथ रहते थे। एक टाइम पे वो करोड़पति थे, पर अब उनकी हालत गरीबों वाली हो गई थी क्योंकि फारूक उन्हें गरीबों जैसे ही रखता था। सारी प्रॉपर्टी हथियाने के बाद दिनशा फारूक को नापसंद करने लगा और अपने पिता से भी उसकी बातचीत बंद हो गई। यही वजह थी कि वो उनसे अलग मुंबई से कुछ ही दूर पंचगनी में रहता था। कैटी अब कुछ प्लान करना शुरू करती है। वो साइरस को पैसों से भरा लिफाफा देकर कहती है कि ये पिताजी को दे देना और उनसे प्यार से बात करना ताकि वो हमें अच्छा समझें।
साइरस कैटी के प्लान के हिसाब से चलने में हिचकिचा रहा होता है, पर कैटी कहती है कि जो हम करने वाले हैं उसके बाद हमारी जिंदगी बदल जाएगी, इसलिए जैसा मैं कह रही हूँ करते जाओ। इसी बीच हम देखते हैं कि साइरस कुछ बना रहा है, पर वो क्या बना रहा है ये हमें नहीं बताया जाता। अगले दिन साइरस पहुंच जाता है पिताजी के घर और उन्हें पैसे देते हुए कहता है कि जी मैं कैटी का दोस्त हूं और ये पैसे उसी ने भेजे हैं आपके लिए। साइरस बातें करते करते पिताजी के कमरे के अंदर जाने की कोशिश कर रहा होता है, पर पिताजी कहते हैं कि तुम अंदर मत आओ, अगर फारूक को पता चल गया तो वो मुझसे ये पैसे छीन लेगा। वो मेरे साथ बहुत बुरा व्यवहार करता है, मुझे खाने को नहीं देता और मारपीट भी करता है। मेरे कमरे में एक दरवाजा है जो उनके कमरे में खुलता है, तो वो कभी भी आ जाता है मुझ पर नजर रखने के लिए। अगले दिन कैटी साइरस को कुछ चॉकलेट्स देती है जो कि पिताजी को बहुत पसंद थी, और एक नया फोन भी देती है जिससे कि वो उससे बात कर सके और किसी को पता भी न चले। साइरस पिताजी को चॉकलेट पकड़ाता है जिससे कि वो काफी खुश हो जाते हैं और साइरस को अंदर आने देते हैं। पैसे ने ना सही लेकिन चॉकलेट ने काम कर दिखाया और साइरस को एंट्री मिल ही गई। पिताजी चॉकलेट का स्वाद ले ही रहे होते हैं कि तभी वहां फारूक आ जाता है और पिताजी पर चिल्लाने लगता है कि आप ये चॉकलेट क्यों खा रहे हैं। साइरस उसे अपने बारे में बताते हुए कहता है कि चॉकलेट डिंशा और कैटी ने भेजी है, तो फारूक उस पर भी चिल्लाते हुए कहता है कि क्या उनके बेटे को पता नहीं कि चॉकलेट खाकर इनको लूज मोशन हो जाते हैं। तभी वहां पर फारूक की पत्नी टीना आकर साइरस को काफी प्यार से समझाती है कि अगर आप अगली बार कोई खाने की चीज लाएं तो हमें दे दें, हम पिताजी को थोड़ा थोड़ा दे दिया करेंगे क्योंकि उन्हें कंट्रोल नहीं रहता तो वो जरूरत से ज्यादा खा लेते हैं और बीमार हो जाते हैं। साइरस को समझ आता है कि फारूक तो वाकई में पिताजी पर अत्याचार करता है, लेकिन उसकी पत्नी टीना काफी अच्छी है। हमें यहाँ दिखाया जाता है कि टीना और फारूक की भी आपस में नहीं बनती। टीना उम्र में फारूक से काफी छोटी थी। फारूक ने उससे शादी तो कर ली पर वो उसे बिल्कुल भी भाव नहीं देता था क्योंकि शायद उसका किसी और से चक्कर चल रहा था। टीना की भी जिंदगी एकदम बेरंग और मुरझाई सी थी, पर फारूक के ऑफिस चले जाने के बाद वो घर में रहकर धूम्रपान करते हुए या ब्यूटी पार्लर जाकर या कुछ भी करके अपनी जिंदगी जी लेती थी फारूक के वापस आने के पहले तक। अब यहाँ पर हमें पता चलता है कि फारूक का जिसके साथ चक्कर चल रहा है वो कोई और नहीं बल्कि कैटी है। साइरस समझ रहा था कि कैटी तो उसके प्यार में पागल है, तो वो उसके प्लान के हिसाब से सब किए जा रहा था, पर यहाँ तो कैटी अलग ही गुल खिला रही थी। कैटी साइरस के कंट्रोल में नहीं बल्कि साइरस कैटी के कंट्रोल में था। कैटी डिंशा से प्यार तो करती थी और उसके सपने भी थे उसके साथ अपना जीवन बिताने के, पर उसकी हरकतें, बात करते करते कहीं खो जाना, अपनी बातें करने लगना और उसी में खोए रहना, इन सब आदतों ने कैटी का प्यार खत्म सा कर दिया था। आर्टिस्ट लोगों का अक्सर यही हाल होता है। हम देखते हैं कि फारूक को पड़ोसी का एक कुत्ता काट लेता है तो वो टीना के साथ डॉक्टर के पास जाता है। टीना को गर्दन में दर्द रहता था तो वो भी अपना चेकअप करवा लेती है। जब फारूक अपना इलाज करवा रहा होता है तो वहाँ लवली नाम का एक पुलिस ऑफिसर आता है जो कि टीना को देखते ही उस पर लाइन मारना शुरू कर देता है, शादीशुदा होने के बाद भी। टीना और फारूक वहाँ से चले जाते हैं, लेकिन टीना के गले में पहनने वाली चैन वहीं रह जाती है। तो इंस्पेक्टर लवली वो चैन खुद रख लेते हैं ताकि उसको देने के बहाने वो टीना से दोबारा मिल सके। इंस्पेक्टर लवली द्वारा बुलाए जाने पर टीना पुलिस स्टेशन पहुंच जाती है अपनी चैन लेने, जहां इंस्पेक्टर लवली दुनिया भर की बातें करके उसको इम्प्रेस करने में लगे होते हैं। फारूक ऑफिस से आने वाले थे तो टीना कहती है कि उसे जाना होगा, सब्जी वगैरह भी खरीदनी है। तो लवली साहब कहते हैं कि चलो मैं भी आपके साथ चल लेता हूँ, आपको छोड़ दूंगा। उधर साइरस पिताजी के लिए स्वादिष्ट खाना और पीने के लिए मदिरा ले जाता है ताकि वो और खुश हो जाएं। तभी साइरस अपने बैग से एक चाकू निकालता है तो पिताजी घबराते हुए पूछते हैं कि ये किस लिए है। साइरस कहता है कि अरे आप घबराइए मत, मैं आपकी तरफ हूँ, आप चिंता मत करिए, बस आराम से अपना खाना एंजॉय करिए। साइरस उनसे उस दरवाजे की चाबी लेता है जो फारूक के कमरे में खुलता था और फिर वो तुरंत चाकू घोंपकर उन्हें मार देता है। साइरस के हिसाब से उसने उनको मारा नहीं था, बल्कि मुक्ति दी थी उनकी प्रताड़ना और फारूक के अत्याचारों से। साइरस कैटी को फोन करता है और बताता है कि अचानक से तुम्हारा पति यहाँ आ गया था, पर पता नहीं उसे क्या हुआ कि वो अपने आप ही मर गया। कैटी को ये सुनकर बिल्कुल दुख नहीं होता, बल्कि वो कहती है कि टीना हर शाम पिताजी के कमरे में आती है, तो तुम उसका इंतजार करो, जब वो आए तो उसे मार देना। साइरस ने पिताजी को मारा, पर कैटी को ये बताया कि मरा डिंशा है। उसने झूठ बोला क्योंकि उसे कैटी के सारे राज पता चल गए थे। उसे पता चल गया था कि कैटी उसके साथ खेल रही है और वो फारूक के साथ है। कैटी के नजरिए से उसने साइरस को फंसाया और प्लान बनाया कि वो टीना और पिताजी को मार दे ताकि उन दोनों के मरने के बाद फारूक और वो एक हो जाएं। वो साइरस को भोला समझ रही थी कि प्यार में वो कुछ भी कर देगा, पर साइरस उतना भोला नहीं था जितना कैटी ने उसे समझा। वो पहले से ही अपना कोई प्लान बनाकर आया था इस घर में। कैटी को लग रहा था कि साइरस उसके कंट्रोल में है, पर असलियत ये थी कि सब कुछ शुरू से ही साइरस के कंट्रोल में था।
साइरस दरवाजा खोलकर घर के अंदर जाता है तो देखता है कि फारूक लोहे का रॉड लेकर चला आ रहा है। साइरस को इस प्लान के बारे में बिल्कुल नहीं पता था कि कैटी इतना होशियारी दिखाएगी। कैटी ने अपना प्लान तैयार किया हुआ था कि जब साइरस टीना और पिताजी को मार देगा तो फारूक साइरस को मार देगा ताकि कोई सबूत ही ना बचे। जब पुलिस आएगी तो वो ये बताएगा कि इस आदमी ने मेरी बीवी और पिताजी को मार डाला तो मैंने अपने डिफेंड में उसे मार डाला। इससे पहले कि फारूक उसे मारता, साइरस ही उसे मार डालता है और कैटी का सारा प्लान धरा का धरा रह जाता है। कैटी ने पिताजी और टीना को मारने भेजा था, पर टीना घर पे थी ही नहीं क्योंकि वो तो इंस्पेक्टर लवली के साथ थी। साइरस कैटी को फोन करके कहता है कि तुमने मेरे साथ डबल गेम खेला, मुझे धोखा दिया, पर अफसोस तुम्हारा खेल चल नहीं पाया क्योंकि अब फारूक मर चुका है। कैटी रोते हुए कहती है कि ये मेरा प्लान नहीं था, मैं तो बस पिताजी को उपहार भेजना चाहती थी। वो तो तुम थे जिसने मेरे दिमाग में ये शैतानी ख्याल डाला, तुमने ये सब किया है, मैंने नहीं। साइरस आखिर में बोल ही देता है कि मैं तुम्हारे साथ पहले से ही खेल रहा था और तुम इतनी बेवकूफ़ कि कुछ समझ ही नहीं पाई। साइरस बड़े आराम से घर की चीज़ों को तोड़ना फोड़ना शुरू कर देता है और फिर वहां से निकल जाता है। टीना जब घर आती है तो पाती है कि फारूक और पिताजी का खून हो चुका है। अब पुलिस दिनशा और कैटी से पूछताछ करना शुरू कर देती है कि बताओ तुम दोनों ने उनका खून क्यों किया। कैटी कहती है कि खून हमने नहीं किया, साइरस ने किया है, हम लोग ने कुछ नहीं किया है। इंस्पेक्टर कहता है कि आप बार बार उस लड़के का नाम लिए जा रही हैं जिसका आपको सरनेम तक नहीं पता। चलो माना कि उसने खून किया, पर वजह क्या थी कि वो खून करे? वो इतना चालाक था कि उसके फिंगरप्रिंट्स कहीं नहीं मिले, लेकिन आप लोगों के फिंगरप्रिंट्स हर जगह मिले और सारे सबूत ये दर्शाते हैं कि खून आप दोनों ने ही किया है। कैटी सब जानती थी पर वो बता नहीं सकती थी क्योंकि उसे फिर सब कुछ बताना पड़ता, अपने चक्कर के बारे में और प्लान के बारे में भी जो उसने बनाया था साइरस के साथ मिलकर। अब यहाँ पर खुलासा होता है साइरस के प्लान का। साइरस घर में रहकर कैटी और डिंशा के फिंगरप्रिंट्स इकट्ठे कर रहा था। उसने अपने हाथों में फेविकोल लगाया और फिर कैटी और डिंशा के फिंगरप्रिंट्स उसमें छापते हुए उसे सुखा लिया। यही वजह थी कि फारूक के घर में साइरस के फिंगरप्रिंट नहीं बल्कि इन दोनों के फिंगरप्रिंट मिले। साइरस वहां पर डिंशा के जूते पहनकर गया था ताकि लगे कि वो नहीं डिंशा आया था। कैटी कहती है कि साइरस ने मुझे मोबाइल से कॉल किया था उस वक्त, तो आप फोन चेक करिए, आपको पता चल जाएगा कि मैं उस वक्त पंचगनी में ही थी। इंस्पेक्टर कहता है कि आप लोग पहले बॉम्बे आते हैं और चाकू घोंप कर पहले पिताजी को मारते हो और फिर उसके बाद फारूक को भी मार डालते हो। फिर आप इंतजार करते हो टीना के आने का ताकि उसे मारने के बाद वो बिल्डिंग पूरी आपकी हो जाए। लेकिन आपके लिए दिक्कत यहाँ ये हो गई कि टीना उस वक्त मेरे साथ थी तो वो आई नहीं तो आप लोग वहां से निकल गए, और अच्छा है कि वो मेरे साथ थी वरना आप दोनों तो उसे भी मार देते।
उस फोन से किसी और ने नहीं कैटी, आपने फोन किया था पंचगनी में, और कमाल की बात यह है कि वो फोन आपके नाम पर ही रजिस्टर है। ये वही फोन था जो कैटी ने दिया था साइरस को, जो कि अब उसी पर भारी पड़ गया। कैटी बोलती भी है कि ये फोन मैंने साइरस को दिया था, पर उसकी सभी बातें इंस्पेक्टर को झूठी लग रही थीं। कैटी पूरी तरह से झल्लाते हुए कहती है कि अगर मैंने वाकई में खून किया होता तो मैं इतनी बेवकूफ थोड़ी हूँ कि सब जगह फिंगरप्रिंट छोड़ के आती। कैटी अपने आप को सही बताने के लिए दुनिया भर की बातें बड़बड़ाए जा रही होती है पागलों की तरह, पर इंस्पेक्टर को चाहिए था कि वो कबूल करे कि खून उसने ही किया है, क्योंकि सारे सबूत यही कह रहे थे। पर ऐसा करने के बजाय कैटी वो कर देती है जो उसे कभी करने का सोचना भी नहीं चाहिए था। वो गुस्साते झल्लाते पगलाते हुए इंस्पेक्टर के मुंह पर मुक्का मार देती है, तो अब तो उसका बचना नामुमकिन ही था। हम देखते हैं कि इतना सब हो जाने के बाद अब टीना उस घर को बेच रही है। थोड़ी देर बाद कोई घर का दरवाज़ा खटखटाता है तो टीना जब खोल के देखती है तो सामने साइरस खड़ा था। साइरस धीरे धीरे आगे बढ़ने लगता है तो टीना घबराते हुए पीछे जाने लगती है। तभी टीना हंस पड़ती है और अब यहाँ एक और खुलासा होता है। हमें पता चलता है कि टीना साइरस की बहन है। दोनों भाई बहन मिलकर ऐसे ही लोगों को ठगते थे। टीना ऐसे लोगों को तलाशती थी जो थोड़े पैसे वाले हों और फिर उनसे शादी करती थी। फिर उस घर की कमजोर कड़ी देखकर प्लान बनाती थी सब हथियाने का, चाहे किसी को मारना पड़े या जो करना पड़े वो सब करती थी। हर चीज की करता धरता वही थी और साइरस उसके इशारों पर चलता था। साइरस टीना से कहता है कि मैं सोच रहा हूँ कि पंचगनी हुआ हूँ एक बार, तो टीना उस पर चिल्लाकर कहती है कि कोई जरूरत नहीं वहां जाने की, और जब तक मैं ना कहूँ तब तक तुम कहीं नहीं जाओगे। इस पूरी दुनिया में उसकी बहन ही उसका सहारा थी, पर वो हमेशा याद दिलाती रहती थी कि जब कोई नहीं था तो मैंने तुम्हें पाला पोसा, इतना बड़ा किया, मेरे अलावा तुम्हारा कोई नहीं है, इसलिए जो मैं कह रही हूँ वही करो। टीना का स्वभाव काफी ज्यादा डोमिनेटिंग सा था, यानी कि वो साइरस पर अपना हुक्म चलाती रहती थी। वो कहती है कि अब हम अगले प्लान की ओर बढ़ते हैं, तो साइरस कहता है कि अब क्या जरूरत है, हम इसमें कामयाब हो गए तो इसका मतलब ये नहीं कि हर बार हूँ। टीना उससे हंसकर कहती है कि अरे मैं तो मजाक कर रही थी, तुम टेंशन मत लो, कोई जबरदस्ती नहीं है, आराम करो। साइरस अपनी बहन की बातों पर यकीन करने ही वाला होता है कि तभी वो देखता है टीना ने न्यूज़पेपर में छपे मैट्रिमोनियल विज्ञापन पर गोला बना रखा है। मतलब टीना मजाक नहीं कर रही थी, बल्कि उसने अपना अगला शिकार चुन लिया था। साइरस थक चुका था, अपनी बहन से और इस गलत काम से। वो अपना बैग उठाता है और कुछ पैसे लेकर निकल जाता है अपनी बहन से दूर। दिनशा और कैटी अब जेल में थे और शायद अब जाकर केटी को एहसास हो ही गया था कि उसने क्या करा और उसे अपनी गलतियों का पछतावा भी था। साइरस को उसे अपनी आज़ादी वापस मिल गई। वो अपने उस हिस्से से मुक्त हो गया जिसे वो अब पहचानना नहीं चाहता था। साइरस ने अपनी जिंदगी में एक सीख तो पा ली थी कि खेल खत्म होने के बाद राजा और प्यादा दोनों एक ही डब्बे में जाते हैं और फिर इसी सीख के साथ मूवी यहीं पर खत्म हो जाती है। तो दोस्तों, मुझे उम्मीद है कि आपको मूवी और उसका क्लाइमैक्स पसंद आया होगा। शुरू में तो ये मूवी सिंपल कहानी के साथ चल रही थी, लेकिन आखिर में जो राज खुला उसने हमें हैरान कर दिया। अनुमान लगाना काफी मुश्किल था कि फिल्म में खेले जा रहे खेल का मास्टरमाइंड कौन है, क्योंकि जो निकला उसके बारे में शायद ही किसी को ख्याल आया होगा। अब मैं आपको सरल तरीके से बताता हूँ कि साइरस की सोच कैसे बदली और टीना ने ये सब किया क्यों। दोनों भाई बहन का बचपन काफी मुश्किल भरा बीता। उन्होंने अपने जीवन में कई तरह की मुश्किलें सही, जैसे जैसे बड़े हुए और कठिनाइयां आती गईं। अनाथालय में तो उनके लिए जिंदगी जीने का अनुभव बुरा ही रहा। वहां उन्हें मानसिक और शारीरिक रूप से प्रताड़ित किया जाता था। एक टाइम बाद अनाथालय से निकलना ही पड़ता है, तो जब वो बाहर निकले तो उनका और भी बदतर दुनिया से सामना हुआ। खाने को खाना नहीं, पीने को पानी नहीं, रहने को छत नहीं। टीना ने अकेले ही देखभाल करी अपने भाई की, खुद को संभाला और अपने भाई को भी संभाला। बहन चाहती थी कि जो कभी उनके नसीब में नहीं रहा वो सब पाकर रहेगी। उसने प्लान बनाया। प्लान आपने देखा कि क्या था उसका, जो कि वो उस प्लान में कामयाब भी हो गई। साइरस का डिंशा का असिस्टेंट बनना, केटी के प्यार में फंसना, फिंगरप्रिंट बनाना, पुलिस इंस्पेक्टर के साथ बातचीत करना, जो कुछ भी हो रहा था वो सब टीना द्वारा बनाए गए प्लान का हिस्सा था। साइरस अपनी बहन से छोटा था और उसके लिए सब वही थी जो थी, तो वो सब करता गया जो बड़ी दीदी ने कहा, फिर चाहे वो गलत हो या सही। फारूक के मरने के बाद घर टीना के नाम हो गया और जो घर में पैसे थे वो भी मिल गए। टीना को जो चाहिए था वो मिल गया था, पर उसके मन में आ गया लालच और यहीं पर साइरस का माथा सनक गया। उसने एक बार गलत किया पर बार बार वही चीज नहीं कर सकता था। अपनी बड़ी बहन का लालचपन देख वो बुराई से सारे बंधन तोड़ के भाग निकला। साइरस ने दो दो खून किए थे पर वो बच निकला। पिताजी जो कि बुढ़ापे में अपने बेटे का अत्याचार सह रहे थे, वहीं फारूक कोई बहुत अच्छा इंसान नहीं था क्योंकि वो अपने पिता को मारता पीटता और खाने पीने को भी नहीं देता था। प्लान चाहे जो रहा, पर साइरस ने पिताजी को इसलिए मारा ताकि उन्हें मुक्ति मिल जाए उसके बेटे के अत्याचारों से, और फारूक को इसलिए मारा क्योंकि वो अच्छा बेटा नहीं था।
बाकी अगर टीना के प्लान के हिसाब से देखें तो उसका मरना तय था। वैसे फारूक और केटी भी तो पिताजी और टीना को मारना ही चाहते थे और फिर उसके बाद साइरस को भी। कुल मिलाकर देखा जाए तो साइरस गलत होकर भी गलत नहीं था। उसने गलती की लेकिन बाद में वो उस झंझाल से बाहर हो गया। बीइंग साइरस का मतलब है साइरस जैसा होना। साइरस जैसे होने का मतलब कि अब तक आप चाहे जितने ही गलत काम करते आ रहे हों, आप कभी भी उसे रोक सकते हैं और अच्छे इंसान बनने की कोशिश में लग सकते हैं। खुद को बदलने का कोई समय नहीं होता, जब आपने चाहा तब आप बदल गए। आप गलत करते रहते हैं, करते रहते हैं, पर आप ये भूल जाते हैं कि बुराई कभी छुपती नहीं। तो इससे पहले कि आपका गलत काम सबके सामने आए, आप उसे रोक दें, वरना बर्बादी के सिवा आपको कुछ नहीं मिलेगा। आप अपना बीता हुआ कल तो नहीं बदल सकते, लेकिन वर्तमान में बदलाव लाकर अपना भविष्य जरूर बदल सकते हैं। इसी बीच केटी ने बहुत दिमाग लगाया और अपने आप को बहुत होशियार समझ रही थी कि सब उसके इशारों पर चल रहा है, पर आखिर में उसे मुंह की खानी पड़ी। इससे यही समझ आता है कि जो मिला है उसमें खुश रहो। जबरदस्ती कुछ पाने की कोशिश में लगोगे जो मुमकिन नहीं और गलत भी है, तो आपका हाल भी कुछ ऐसा ही होगा। आपको बता दूं कि ये फिल्म हिंदी में नहीं बल्कि इंग्लिश में बनी है। इसका हिंदी डब भी आने वाला था, पर डायरेक्टर ने फिर ये प्लान कैंसिल कर दिया, पता नहीं क्यों। ये मूवी आपको कहीं भी नहीं मिलेगी, बस यूट्यूब पर मिलेगी, वो भी एकदम लो क्वालिटी में। शायद इसीलिए ये कुछ ज्यादा ही अंडररेटेड फिल्म बन गई, क्योंकि ये कहीं भी है ही नहीं, और अगर है भी तो एकदम लो क्वालिटी और इंग्लिश में बिना सबटाइटल के साथ। इस मूवी के डायरेक्टर हैं होमी अदजानिया। ये वही हैं जिन्होंने कॉकटेल, फाइंडिंग फैनी और अंग्रेजी मीडियम जैसी बेहतरीन फिल्में बनाई हैं और बीइंग साइरस उनकी पहली मूवी थी। अभी हाल ही में एक सीरीज आई थी सास बहू और फ्लैमिंगो, वो भी इन्होंने ही बनाई है। इसमें कोई दो राय नहीं कि फिल्म की कहानी तगड़ी थी, क्लाइमैक्स काफी अच्छा था। फिल्म ज्यादा बड़ी भी नहीं है और ना ही गाने हैं, तो मेन थीम पे फोकस किया गया है। बैकग्राउंड म्यूजिक काफी अच्छा है, ऐसा है कि सुनने के बाद ये आपके दिमाग के बैकग्राउंड में कहीं बजता हुआ महसूस होने लगेगा। सभी मेन किरदार पारसी फैमिली से बिलोंग करते हैं, तो उनका कल्चर, उनकी भाषा हमें इस फिल्म में देखने को मिलती है। वैसे तो मूवी इंग्लिश में है, पर पारसी भाषा और हिंदी भाषा भी थोड़ी कहीं सुनने मिल जाती है जब किरदार अपने किसी करीबी से बात कर रहे हों तब। लास्ट में जो डायलॉग है कि खेल खत्म हो जाने के बाद राजा और प्यादा एक ही बॉक्स में जाते हैं, तो इसका मतलब यही है कि हम इंसान भले यहाँ अमीर हैं, गरीब हैं, चाहे जो हैं, पर मरने के बाद सबको एक ही जगह जाना है और मिट्टी में ही मिल जाना है। एक बात दिमाग में आती है कि अगर सब केटी के प्लान के हिसाब से चल रहा होता तो उसने साइरस को ऐसी क्या पट्टी पढ़ाई कि उसके लिए वो किसी को मारने के लिए तैयार हो गया। मुझे लगता है कि उसने साइरस को सब बता दिया था कि उसका फारूक से चक्कर चल रहा है, उसने पैसों का लालच दिया होगा कि जब फारूक और हम एक हो जाएंगे तो तुम्हें माला माल कर देंगे। तो साइरस का शौक होना लाजमी था जब फारूक उसे मारने के प्लान से आया, जिसका मतलब वो उसका बस इस्तेमाल कर रहे थे और कुछ नहीं, और अपना काम हो जाने के बाद उसे भी निपटा देते। लेकिन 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 साइरस उनसे बड़ा वाला खिलाड़ी निकला। अब एक्टिंग की बात करें तो सैफ अली खान ने इस फिल्म में काफी बढ़िया एक्टिंग की है। ऐसा लगा कि साइरस का किरदार सिर्फ उनके लिए ही था। मूवी में उनका काफी जगह नरेशन भी है तो वो भी सुनने में अच्छा लगता है। उनकी एक्टिंग को ज्यादा सराहा नहीं जाता, पर वो अपने किरदार को काफी बखूबी से निभाते हैं। नसीरुद्दीन शाह, बोमन ईरानी, डिम्पल कपाड़िया तीनों की परफॉर्मेंस काफी सही देखने को मिलती है और बाकी जितने भी सह कलाकार हैं उन सब ने भी बढ़िया काम किया है। मैं आपसे यही कहना चाहूंगा कि भले आपने इस मूवी का एक्सप्लेनेशन सुन लिया, पर समय मिले तो आप मूवी जरूर देखिएगा। शायद कुछ लोगों को समझ ना आए क्योंकि फिल्म हिंदी में नहीं है और ना ही सबटाइटल्स हैं, पर आपने ये वीडियो तो देख ही लिया है तो आपको समझ आ ही जाएगा कि क्या चल रहा है। जो अभी कुंवारे बैठे हैं वो जरा ध्यान से देख सुन के शादी करिएगा, क्योंकि पता नहीं आज के जमाने में कौन जिंदगी भर साथ निभा जाए और कौन ठग के चला जाए। तो ये था एक्सप्लेनेशन Being Cyrus Movie का। आपको मूवी और मेरा एक्सप्लेन करना कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। अगर आप आगे भी ऐसे ही अच्छी मूवीज़ की एक्सप्लेनेशन सुनना चाहते हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन दबा दीजिए, जिससे कि आपको आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन मिल जाएगी। मैं आपके लिए अच्छी मूवीज़ की एक्सप्लेनेशन लेके आता हूं, तो मैं चाहूँगा कि आप भी अपनी प्रतिक्रिया दें वीडियो को लाइक करके या कमेंट करके, क्योंकि आपके लाइक और कमेंट देखकर मुझे और भी वीडियोस बनाने का मोटिवेशन मिलता है। तो अब मिलता हूं मैं आपको अगली वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय और नमस्ते।